Treatment of pica, nutrition and play therapy. So now we will discuss about the nutritional uh, psychoeducation. असल में uh, जो बच्चा होता है जब वो इस किस्म के आइटम्स यूज़ कर रहा होता है तो सर्टन टाइम वो इतना early age of time period में होता है कि उसे ये आइडिया ही नहीं होता कि जो वो फूड यूज़ कर रहा है उसकी कोई न्यूट्रिशनल वैल्यू है ही नहीं, ठीक है। और जो चीज़ वो ईडेबल समझ रहा है बेसिकली वो नॉन ईडेबल है। नॉन ईडेबल ना भी आप उसे कहो तो आप ये कह सकते हो कि उसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो ज़ीरो होती है। अब इस चीज़ को उसको अंडरस्टैंड कराने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप उसे साइको एजुकेट करो। आपको उसको बताना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ें हैं जिनके अंदर न्यूट्रिशंस होती हैं और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिनके अंदर न्यूट्रिशंस नहीं होती। इसी तरह आपने सिर्फ बच्चे को ही ये चीज़ नहीं सिखानी बल्कि उसके जो पेरेंट्स हैं उनको भी ये चीज़ एक्सप्लेन करनी है कि उन्होंने उसके फूड के अंदर किस तरह इम्प्रूवमेंट लानी है ताकि अगर उसकी बॉडी के अंदर आयरन डेफिशिएंसी है या किसी विटामिन की डेफिशिएंसी है आ, या उसका हीमोग्लोबिन लेवल जो है वो लो है तो वो वापस अप्रोप्रिएट लेवल्स पे आ सकें। तो इस तरह न्यूट्रिशनल एजुकेशन दे के उनको न्यूट्रिशनल चार्ट्स दिए जाते हैं जिसके अंदर हर फूड के बारे में उसकी प्रॉपर जो है डिस्क्रिप्शन होती है कि किस फूड के अंदर कितना न्यूट्रिशन जो है वो बच्चे को मिलेंगे। इस तरह बच्चों को और पेरेंट्स को हेल्प मिलती है इस चीज़ को डिसाइड करने में कि बच्चे की जो डेफिशिएंसी है इन रेफरेंस टू न्यूट्रिशन, यानी जो उसको मैल न्यूट्रिशन हुई हुई है वो किस तरह से उन्होंने ओवरकम करनी है। फिर हम बात करते हैं प्ले थेरेपी की। हमने ये बात बहुत दफ़ा डिस्कस की है कि सर्टन टाइम बच्चे जो होते हैं वो अपना इमोशनल प्रॉब्लम रिफ्लेक्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी बच्चे को अब्यूज़ किया जा रहा है या निगलेक्ट किया जा रहा है तो माइट भी वो आपको वर्ड्स में एक्सप्लेन ना कर सके, ठीक है। जब वो आपको वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं कर सकेगा तो सर्टन टाइम हम उसके लिए प्ले थेरेपी यूज़ करते हैं। प्ले थेरेपी के अंदर बच्चा डायरेक्टिव वे में या इनडायरेक्टिव वे में अपना जो प्रॉब्लम है उसको एक्सप्रेस करता है। अब वो एक्सप्रेस किस तरह करेगा? फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वो घर में आ, किसी किस्म का निगलेक्ट एक्सपीरियंस कर रहा है या अब्यूज़ एक्सपीरियंस कर रहा है जिसकी वजह से पीका बिहेवियर उसके अंदर डेवलप हुआ है, तो जिस वक्त वो प्ले करेगा इन अ सेशन तो जो करेक्टर्स होंगे जब वो आपस में कम्युनिकेट करेंगे तो वो उस चीज़ को रिफ्लेक्ट करेगा। तो जो भी उसके पर्सनल प्रॉब्लम्स होंगी वो उन करेक्टर्स के थ्रू रिफ्लेक्ट करेगा, वो उसे इनएक्ट भी कर सकता है और सर्टन टाइम वो एक्सप्लेन अगर ना करे तो आप बच्चे को हेल्प आउट कर सकते हो ये पूछने के लिए कि वो करेक्टर्स आपस में एक दूसरे से क्या बात कर रहे हैं। इस तरीके से क्या होगा कि जो उसके अंदर प्रॉब्लम चल रहा है, जो उसके जहन के अंदर इशू चल रहा है, वो आपको समझ में आएगा, अंडरस्टैंडेबल होगा और आप उसको हेल्प कर सकोगे उस कॉन्फ्लिक्ट को अंडरस्टैंड करने में, उसके अंदर एंजाइटी।
इंसाइट डेवलप करोगे और इंसाइट डेवलप करने के साथ साथ आप उसको प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करोगे कि जो भी उसके लाइफ के अंदर एंजाइटीज़ हैं या जो इन बातों से वो अपसेट हो रहा है उसको वो कैसे हेल्दी वे में ओवरकम कर सकता है। तो when the child is able to reflect his psychological conflicts, तो उस वक्त बहुत हद तक मुमकिन होता है कि हम उसको हेल्प आउट कर सकें और उसका इस तरह जो पीका बिहेवियर है उसको हम डिक्रीज़ कर सकें। Thank you.